ओम साईनाथाय नमः। आज हम इस वीडियो में साई बाबा के 9 guruvar vrat के नियम, पूजा विधि, भोग कौन सा चढ़ाना है, व्रत को कब खोलना है, किन चीज़ों की व्रत में मनाही है और किन बातों का ध्यान रखना है, काफ़ी विस्तार पूर्वक और सरल तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। हर व्यक्ति अपने जीवन काल में कई तरह के समस्याओं और दुविधाओं से गुजरता ही है। कुछ हम खुद सुलझा पाते हैं और कुछ भगवान के भरोसे छोड़ देते हैं और इंतज़ार करते हैं कि ये बुरा वक्त खत्म हो जाएगा। बस ज़रूरत है तो धैर्य और भगवान के ऊपर पूरी श्रद्धा की। साई बाबा, जिन्हें गुरु का दर्जा प्राप्त है, अपने भक्तों के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। साई बाबा ने कहा है कि मैं सत्य हूँ और अगर इस बात को तुम मानोगे तो उसका अनुभव भी करोगे। जो मुझे जिस स्वरूप में मानेगा उस रूप में दर्शन दूंगा। साई बाबा का 9 guruvar vrat साई बाबा के ही तरह बहुत ही सरल और कलयुग में सबसे जल्दी फल देने वाला व्रत माना गया है। बाबा का 9 guruvar vrat जिसने भी रखा है उन्हें इच्छित फल अवश्य प्राप्त हुआ है। चाहे वो बड़ी बड़ी समस्या हो या छोटी, बस ज़रूरत है अपने आप को बाबा के आगे समर्पित करना और पूरी श्रद्धा से व्रत का पालन करना। तो अंत तक बने रहें और अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब बटन के पास में जो बेल बटन है उसे दबाना ना भूलें ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए जानते हैं कि बाबा के 9 guruvar vrat के नियम कौन-कौन से हैं। सबसे पहले मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि बाबा के बहुत कठोर नियम नहीं होते हैं। बाबा को मन से कोई भी भक्त पुकार भर ले तो बाबा का आशीर्वाद उन्हें ज़रूर प्राप्त होता है। यह व्रत हम बाबा के ऊपर अपनी श्रद्धा को बढ़ाने के लिए और अपनी पूरी इच्छा से करनी चाहिए। इस व्रत को कोई भी स्त्री, पुरुष, बच्चे भी कर सकते हैं। बाबा हमेशा सरलता पर विश्वास रखते थे, तो बस मन में कोई संकोच ना रखें और आप किसी भी गुरुवार से व्रत को प्रारंभ कर सकते हैं। जिस गुरुवार से आप प्रारंभ कर रहे हैं अपने व्रत को, उस गुरुवार से 9 गुरुवार तक आपको यह व्रत रखना उचित माना गया है। आप व्रत का संकल्प ले सकते हैं। अगर किसी कारणवश बीच में कोई एक गुरुवार अगर आप व्रत ना रख पाए किसी भी कारण से, तो आप कोई भी मन में संकोच ना रखें और उस गुरुवार को आप गिनती में ना रखें। जिस गुरुवार को आप व्रत प्रारंभ कर रहे हैं उस दिन सबसे पहले आप सुबह जल्दी उठकर स्नान कर स्वच्छ कपड़े पहन ले और बाबा के फोटो या मूर्ति को अच्छी तरह से साफ कर ले। एक आसन पर पीला कपड़ा बिछा ले। अगर आपके पास पीला कपड़ा नहीं है तो एक सफ़ेद कपड़े को हल्दी में डुबाकर सुखा ले और उसे आसन पर बिछा दे और उस पर बाबा की मूर्ति या फोटो रख दे। बाबा को पीले फूल और गुलाब बहुत पसंद थे। कोशिश कीजिएगा कि अगर आप इन फूलों की एक छोटी सी माला बनाकर बाबा को पहना पाएँ तो बहुत ही उचित होगा। अब बाबा के आगे 2 दीपक जलाएं। अगर हो सके तो दीपक घी का हो तो बहुत ही उचित होगा। धूप या अगरबत्ती जलाएं। बाबा को कोई भी मीठे फल या मिष्ठान चढ़ाएं। लेकिन अगर आप घर में खुद से बाबा के प्रिय नैवेद्य बना सके जैसे कि खिचड़ी, हलवा इत्यादि तो बहुत अच्छा रहेगा। और अगर आपको बाबा के कौन-कौन से प्रिय भोग हैं अगर आपको जानना है तो मैं उस पर एक वीडियो बना चुकी हूँ। आपको आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। अब पूजा की थाल सजा लें जिसमें थोड़ी सी कुमकुम, हल्दी, अक्षत, पूजा में लगने वाले सामान, फूल इत्यादि रख लें। जिस भी गुरुवार को आप व्रत शुरू करते हैं उस गुरुवार को आप ये सारी पूजा की तैयारी कर लें और आसन ग्रहण कर लें और बाबा के आगे जिस भी कारण से आप व्रत शुरू कर रहे हैं उसके बारे में सोचकर बाबा के आगे उसका प्रस्ताव रखें और बाबा को धन्यवाद करें कि आपको व्रत करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। पूजा प्रारंभ करने के लिए सबसे पहले एक पीले वस्त्र में एक सिक्का, वो सिक्का 1 रुपए का हो सकता है, 2 रुपए के, आपकी मर्जी है वो। उस सिक्के को आप उस पीले से वस्त्र में बांध कर गांठ बांध लें और बाबा के चरणों में रख दें। याद रखिएगा कि जिस दिन, जिस गुरुवार को आप व्रत शुरू कर रहे हैं उसी गुरुवार को आपको यह गांठ बांधा हुआ जो सिक्का है उसे बाबा के चरणों में रखना है। और जो लास्ट गुरुवार यानी कि 9वें गुरुवार को आपको उस गांठ को खोलना है और उस सिक्के को प्रवाहित करना है किसी नदी में या बहते जल में। अगर वो पॉसिबल नहीं है और आपसे वो नहीं हो रहा है तो आप वो सिक्के को देवी माता के आगे यानी कि देवी माता के चरणों में रख देना है। याद रखिएगा कि गांठ बांधते समय आप जिस भी कारण से व्रत रख रहे हैं उसका संकल्प लेते हुए गांठ बांधिएगा। अब आप पूजा शुरू कर सकते हैं। पूजा शुरू करने के पहले ये ज़रूरी है कि आपके पास 9 गुरुवार व्रत की पुस्तक होनी चाहिए। इस पुस्तक को आप कहीं से भी खरीद सकते हैं। आपको अगर ऑनलाइन परचेज करना है तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बहुत आसानी से आप साई बाबा की 9 गुरुवार व्रत पुस्तक को बहुत ही आसानी से खरीद सकते हैं। जब ये पुस्तक आपके पास हो तभी आप व्रत शुरू करें।
जैसे ही पूजा का आरंभ करें, सबसे पहले इस पुस्तक के ऊपर एक कुमकुम का तिलक लगाएं। साई बाबा का एक फोटो रहेगा, उसके ऊपर ये तिलक लगाएं और बाबा के आगे रखें। पूजा के समय, पूजा शुरू करने के समय धूप, दीप, अगरबत्ती सारे जलाएं। पूजा में लगने वाली चीज़ जैसे कि कुमकुम, अक्षत, हल्दी इत्यादि वहाँ बाबा के आगे रखें और पूरी श्रद्धा से साई बाबा का नमन करते हुए पूजा का आरंभ करें। पूजा का आरंभ करने के समय हमें ध्यान में रखना होता है कि साई बाबा की नामावली जो कि व्रत पुस्तक में रहती है, वो सारी नामावली हमें पढ़नी होती है। उन्हें ख़त्म करने के बाद आपको व्रत पुस्तक में दिए गए कथाओं को एक बार उच्चारण करना पड़ता है। आप मन में उच्चारण कर सकते हैं। अगर आपके फैमिली मेम्बर्स, घर परिवार के लोग भी उपस्थित हैं तो थोड़ी जोर से अगर आप पढ़ सके तो उन सबको उन कथाओं का और भगवान की कीर्ति प्रतिष्ठा का भी ज्ञान होगा। जैसे ही इन कथाओं को आप समाप्त करते हैं, उसके बाद बाबा की आरती निकालिए। आरती के भी गाने वहाँ पे पुस्तक में मौजूद हैं। अगर आपको साई बाबा की आरती नहीं करनी आती तब भी आप पुस्तक में देख के आराम से पूजा कर सकते हैं। पूजा खत्म होने के बाद बाबा के आगे जो नैवेद्य आपने रखा है उसे सारे परिवारजन और जो भी लोग आपके घर में हैं उन्हें बांटें और खुद भी ग्रहण करें। ध्यान रखें, व्रत के दौरान आप भूखे पेट कभी न रहें। आप फल, चाय या दूध का सेवन कर सकते हैं। रात को एक वक्त का खाना भी खा सकते हैं, लेकिन सात्विक खाना होना चाहिए। बाबा को भूखे पेट उनकी पूजा करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो ध्यान रखिएगा कि आप भूखे ना रहें। हर गुरुवार यानी कि 9 गुरुवार तक आपको इसी तरह से पूजा करना है और लास्ट गुरुवार यानी कि 9वें गुरुवार को जिस दिन आप व्रत खोलने वाले हैं यानी कि उद्यापन के दिन आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है आप समझते हैं। जिस दिन 9वां गुरुवार है उस दिन आपको यही सारी चीज़ें फिर से रिपीट करनी है, फिर से पूजा करनी है। और उसके बाद जो पीले गांठ में आपने एक सिक्का बांधा था उसे खोलकर उस सिक्के को या तो आप जल में प्रवाहित कर दें या नहीं तो आप देवी माता के चरणों में अर्पित कर दें और उसकी भी पूजा हमेशा करते रहें। अगर आपके बस में है और आप जा सकते हैं हर गुरुवार को साई बाबा के मंदिर तो बहुत ही उचित है। अगर नहीं है तो लास्ट गुरुवार को साई बाबा के मंदिर जरूर जाइएगा। और साई बाबा के मंदिर के पास अगर आपको 5 लोग, ज़रूरतमंद लोग या गरीब लोग अगर आप खाना खिला सके, पेट भर खाना खिला सके तो बहुत ही उचित होगा, क्योंकि बाबा हमेशा ज़रूरतमंदों और गरीबों के लिए सोचते थे और अगर आप उन्हें खुश करते हैं तो इसका मतलब बाबा को खुश करना है। 9वें गुरुवार को आपको एक और चीज़ करना है और वो है बाबा के पुस्तकों का वितरण।
वितरण यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन। आप जब भी व्रत पुस्तक लेते हैं बाबा की, उसमें आप ज़्यादा पुस्तक लें ताकि आप उसे बांटे भी, क्योंकि बाबा के 9 guruvar vrat में ये स्पष्ट लिखा हुआ है कि जब भी आप व्रत खोलें यानी कि उद्यापन के दिन आपको इन पुस्तकों को बांटना भी है। संख्या आप 5 रख सकते हैं, 7 रख सकते हैं, आपकी मर्जी, लेकिन आप इन पुस्तकों को अपने परिवारजन या नहीं तो जो अगल-बगल में रहते हैं उन्हें भी बांट सकते हैं, ताकि बाबा की कीर्ति प्रतिष्ठा और भी फैले। बस इतना ही करना है और आपका 9 guruvar vrat सफलतापूर्वक समाप्त हो जाएगा। याद रखें कि जब भी आप व्रत रखें तब मन में कोई भी बैर न रखें और किसी के प्रति भी कड़वाहट न रखें। आशा करते हैं कि आप इस चमत्कारी व्रत को रखेंगे और बाबा के चमत्कारों को अपने जीवन में होते हुए देखेंगे। बाबा की कृपा दृष्टि सदैव आप पर बनी रहे, इसी आशा के साथ यह वीडियो हम समाप्त करते हैं। ओम साईनाथाय नमः।